हेलो दोस्तों, नमस्कार। आप देख रहे हैं बेनजीर क्लास। आज हम आपको बताने वाले हैं मध्य प्रदेश एग्जाम के बारे में, यानी यूजी पीजी परीक्षा के मामले में UGC के निर्देशों के आधार पर अब मध्य प्रदेश में आएगी रिपोर्ट, यानी जो कमेटी बनाई गई थी राज्यपाल महोदय के माध्यम से यूजी पीजी एग्जाम के लिए, अब उसकी रिपोर्ट UGC के दिशा निर्देशों के आधार पर पुनः मूल्यांकन के बाद, यानी एक बार फिर से अवलोकन करने के बाद यह रिपोर्ट दो तीन दिनों में सौंप दी जाएगी। इसके बारे में आज हम वीडियो में समझेंगे। इससे पहले UGC की क्या गाइडलाइन आई है उसके बारे में मैंने वीडियो अपलोड कर दी है, आप अगर देखना चाहते हैं तो नीचे लिंक मिल जाएगी, आप वॉच कर सकते हैं। तो शुरू करते हैं आज के वीडियो को। उच्च शिक्षा विभाग द्वारा परीक्षा कराने की गाइडलाइन तैयार करने के लिए बनी कमेटी अपनी रिपोर्ट विभाग को मंगलवार को देने से पहले ही UGC ने अपनी रिपोर्ट गाइडलाइन यानी जारी कर दी है। इस वजह से कमेटी ने अपनी रिपोर्ट फिलहाल रोक दी है। अब माना जा रहा है कि यह कमेटी दो या तीन दिन में अपनी रिपोर्ट सौंप देगी राज्यपाल महोदय को। इस कमेटी का समन्वयक ग्वालियर के जीवाजी विश्वविद्यालय की कुलपति प्रोफेसर संगीता शुक्ला जी को बनाया गया है, जबकि सदस्य भोपाल के बरकतुल्ला विश्वविद्यालय कुलपति प्रोफेसर आरजे राव और इंदौर के देवी अहिल्या विश्वविद्यालय की कुलपति प्रोफेसर रेणु जैन को बनाया गया था। पिछले दिनों राजभवन में राज्यपाल लालडी, लालजी टंडन की अध्यक्षता में विश्वविद्यालयों के कुलपति और उच्च शिक्षा विभाग के कई अधिकारियों के बीच बैठक हुई थी। इसमें तय किया गया था कि यूजी और पीजी के अंतिम सेमेस्टर या वर्ष की परीक्षाएं मई में ही शुरू की जाएंगी, जबकि यूजी के प्रथम और द्वितीय वर्ष के साथ और पीजी के दूसरे सेमेस्टर की परीक्षा के लिए एक कमेटी बनाई जाएगी। विभाग ने राज्यपाल के निर्देशों पर यह एक कमेटी का गठन किया था, जिसकी अध्यक्षता जीवाजी विश्वविद्यालय की यानी कुलपति महोदय कर रहे थे। ठीक है, फिर रिपोर्ट के आधार पर इन परीक्षाओं का प्रारूप तय करना था, लेकिन अभी तक ये रिपोर्ट आ नहीं पाई। इससे पहले ही UGC के निर्देशों जो होते जारी कर दिए गए हैं, इसलिए UGC के निर्देशों का उल्लंघन ना हो और परीक्षा उन्हीं दिशा निर्देशों के आधार पर हो, इस वजह से कमेटी ने अपनी रिपोर्ट को रोक दी है। राज्यपाल के साथ हुई बैठक में भी तय किया गया था कमेटी अपनी रिपोर्ट बनाने के दौरान UGC के द्वारा जारी किए गए निर्देशों का भी पालन करेगी। कमेटी की रिपोर्ट और UGC के निर्देशों में आपस में टकराव ना हो, इस वजह से UGC की गाइडलाइन देखकर अब रिपोर्ट में थोड़े बहुत चेंजेस किए जाएंगे। अगर आप चाहते हैं कॉलेज के हर अपडेट पाना तो बने रहिए बेनजीर क्लास के साथ। फिर मिलते हैं एक नई अपडेट के साथ, तब तक चैनल को कर लीजिए आप सब्सक्राइब और बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए। फिर मिलते हैं एक नई वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।